जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SHARMA FANTASY GROUP में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BYJU'S Pondicherry men's T20 के आज के फर्स्ट मैच के बारे में। यह मैच दोस्तों तुस्कर 11 और लायंस 11 के बीच खेला जाएगा। That means दोस्तों TUS और LIO के बीच खेला जाएगा। मॉर्निंग में दोस्तों नौ बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। और दोस्तों बता दूं टॉस नौ बजे हो जाएगा। और जहां तक बात है इस मैच से रिलेटेड फाइनल टीम, तो दोस्तों मैं आपको नौ बज के पंद्रह मिनट पे टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों यदि आप नए हो तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना। टेलीग्राम का दोस्तों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन का जो फर्स्ट वाला कमेंट होता है वहां पर भी दोस्तों आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना, क्योंकि देखो फाइनल टीम के साथ साथ दोस्तों मैं final small league grand league दोनों का टीम प्रोवाइड करूंगा। दोनों टीमों का दोस्तों जो प्लेइंग 11 आएगा वो भी मैं दोस्तों टॉस के बाद प्रोवाइड करूंगा आपको। और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकता है प्लेइंग 11 से रिलेटेड सभी कुछ दोस्तों आपको मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड करने वाला हूं। तो आप टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों। और इस वीडियो में दोस्तों जो मैं आपको टीम बताऊंगा उसी के साथ जाइएगा। बाई चांस उसमें से कोई चेंजेज होता है तब आप टेलीग्राम वाला टीम देख सकते हैं, नहीं तो दोस्तों सेम टीम रहेगा। और साथ ही साथ बता दूं इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको दोनों टीमों का टोटल स्टैटिक्स प्रोवाइड करने वाला हूं। डैट में दोस्तों जो प्लेयर मैं अपने टीम में आज रखूंगा, जो प्लेयर जो तो मैं आपको कॉम्बिनेशन में बताऊंगा उसका मैं दोस्तों टोटल स्टैटिक्स आपको बताऊंगा टी टेन का, टी ट्वेंटी का, जिससे आपको काफ़ी हेल्प होगा टीम बनाने में। और साथ ही साथ दोस्तों दोनों टीमों का जो जो रिसेंट परफॉर्मेंस रहा है, हेड टू हेड कैसा रिकॉर्ड है, पिच रिपोर्ट कैसा है, सभी कुछ दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले थे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड पिच रिपोर्ट का, तो दोस्तों ध्यान से सुनना। दोस्तों जो पिच रहने वाला है वो आपका न्यूट्रल रहेगा, that means balance wicket रहेगा। बैट्समैन और फास्ट बॉलर दोनों को ये विकेट काफ़ी हेल्प करेगा। एवरेज स्कोर दोस्तों आज के मैच में आपका 150 और 160 के बीच रहेगा। और बात करें दोस्तों एवरेज विकेट इस ग्राउंड का, तो 12 विकेट दोस्तों प्रत्येक मैच में इस ग्राउंड पे गिर रहा है एट एवरेज। तो दोस्तों एवरेज स्कोर और एवरेज विकेट दोनों को ध्यान में रख के आप लोग कॉम्बिनेशन बनाइएगा आज का मैच का। बात करें दोस्तों मीन्स टी टेन में इस ग्राउंड का कैसा परफॉर्मेंस रहा था, दोस्तों टी टेन में 52 मैच हुए थे, जिसमें दोस्तों फर्स्ट बैटिंग करने वाली ने 27 मैच विन किया था और दोस्तों 22 मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने विन किया था। बात करें दोस्तों अभी इस टूर्नामेंट में टोटल आठ मैच हुए हैं, जिसमें दोस्तों 5 मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया और 3 मैच दोस्तों बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। तो आप देख सकते हो फर्स्ट बैटिंग जो भी टीम कर रहा है उसको यह पिच काफ़ी ज़्यादा फेवर कर रहा है। बात करें दोस्तों दोनों टीमों का रिसेंट परफॉर्मेंस क्या रहा है अभी तक इस टूर्नामेंट में, तो दोस्तों TUS ने 4 मैच खेला है, जिसमें 4 मैच में 2 मैच इन्होंने विन किया और 2 मैच दोस्तों लॉस किया है। वहीं दोस्तों LIO ने 2 ही मैच खेला है और दोनों मैच विन किया है। दोनों टीमों का दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड का बात करें तो दोनों के बीच में दोस्तों अभी तक 3 मैच हुए हैं, जिसमें दोस्तों 2 मैच TUS ने विन किया है और 1 मैच दोस्तों LIO ने विन किया है।
अब बात करते हैं दोस्तों आज का मैच कौन सा टीम विन कर सकती है। दोस्तों ये चीज़ आप जान लो ना तो आपको कॉम्बिनेशन बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प होता है। तो देखो आज का जो मैच है दोस्तों इस टूर्नामेंट का सबसे जो दो बेस्ट टीम है उसके बीच हो रही है, तुस्कर इलेवन और लायंस। दोस्तों दोनों इस टूर्नामेंट की बहुत ही मजबूत टीम है, दोनों का टीम दोस्तों बहुत ही बैलेंस है। That means आज का जो मैच रहेगा दोस्तों इस टूर्नामेंट का सबसे रिक्सी मैच रहेगा हम लोग के लिए भी। तो ये बात को दोस्तों ध्यान में रख के आप लोग कॉम्बिनेशन बनाना। मेरा मानो तो दोस्तों इस वाले मैच में आप लोग जितना मिनी जीएल और ग्रैंड लीग खेल सकते हो उतना खेलना। स्मॉल लीग खेलने के लिए मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों सिंपल सा चीज़ देखना, छः पाँच नहीं तो पाँच छः, इस दोनों कॉम्बिनेशन से एक्स्ट्रा आप लोग ट्राई मत करना। सात चार का कॉम्बिनेशन दोस्तों आज वाले मैच में प्लीज़ अभी के लिए भूल जाओ, नहीं तो दोस्तों आप लॉस कर जाओगे। तो प्लीज़ सिंपल सा यही चीज़ का ध्यान रखना, कॉम्बिनेशन किस तरह से बनाना है। फेवर दोस्तों किसी भी टीम को आपको नहीं करना है, दोनों टीम मजबूत है। हाँ यदि आप थोड़ा सा ही फेवर करना चाहते हो तो सिंपल सा ध्यान रखना, जो भी टीम दोस्तों टॉस विन करे ना और बैटिंग फर्स्ट करे उस पर दोस्तों आप छः और पाँच का कॉम्बिनेशन बना लेना। आज का मैच का दोस्तों यही चीज़ आपके लिए ट्रम्प कार्ड हो सकता है। अब हम लोग बात करते हैं आज के मैच में कॉम्बिनेशन किस तरह से बनाएंगे, और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको प्रत्येक खिलाड़ी का स्टैटिक्स भी बताऊंगा, तो प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा और जो भी मैं स्टैटिक्स बताऊं उसको ट्राई कीजिएगा फॉलो करने का। और आप यदि खुद से भी टीम बनाना चाहते हो तो दोस्तों जो भी मैं कॉम्बिनेशन बताऊं ना, जो मैं आपको इलेवन प्लेयर प्रोवाइड करूंगा उसमें दो से तीन प्लेयर को चेंज कर सकते हो, ज़्यादा चेंजेस मत करना। और वो भी दोस्तों दो तीन प्लेयर कौन से आप चेंज कर सकते हो वो भी मैं आपको बताऊँगा। मेनली दोस्तों आपको ऑलराउंडर और बॉलिंग सेक्शन से इस वाले मैच में आपको प्रॉब्लम होने वाला है। कीपिंग सेक्शन में दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको दोस्तों आर आर्यन को ही ट्राई करना है। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी है। इनका दोस्तों टी टेन का पहले मैं आपको स्टैटिक्स बता देता हूँ। टी टेन में दोस्तों इन्होंने अभी तक तेरह मैच खेले, तीन सौ पैंतालीस रन स्कोर किए, अट्ठाईस का एवरेज रहा है। और दोस्तों इस टूर्नामेंट में इन्होंने अभी तक चार मैच खेले, चार मैच में दोस्तों एक मैच में छब्बीस, बीस, जीरो और इक्कीस का स्कोर किए। काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और इनके अलावा दोस्तों एक्स्ट्रा पिक भी नहीं है विकेट कीपिंग सेक्शन से, इसलिए हम लोग आर्यन को ट्राई करेंगे। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों मैं नीचे से आपको बताऊं तो मैं श्री राम को ट्राई करने वाला हूं। श्री राम का दोस्तों बहुत ही अच्छा फॉर्म चल रहा है, चौदह और चालीस का इस टूर्नामेंट में स्कोर किए, तो अच्छे खिलाड़ी है और एक्स्ट्रा आपको पिक भी नहीं दिखेगा। पी आकाश दोस्तों काफ़ी बेहतरीन खिलाड़ी है। टी टेन में इनका दोस्तों बहुत ही खराब रिकॉर्ड रहा था, लेकिन दोस्तों टी ट्वेंटी में अभी तक दो मैच खेले, एक मैच में सेवेंटी टू स्कोर किया था और दोस्तों एक मैच में पाँच रन स्कोर किए थे। और दोस्तों जो पाँच रन स्कोर किए थे उस मैच में ये रन आउट हो गए थे, नहीं तो दोस्तों उस मैच में भी काफ़ी अच्छे टच में दिख रहे थे, तो बिग स्कोर कर सकते थे। तो हम लोग के लिए दोस्तों बैटिंग सेक्शन में आकाश काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है। और दोस्तों लास्ट जो पिक है ये मेरे रहेंगे बैटिंग सेक्शन से आनंद। दोस्तों इनका टी टेन का पहले मैं आपको स्टैटिक्स बता देता हूँ। चौदह मैच खेले हैं, टू रन स्कोर किए और 27 का एवरेज था टी टेन में। वहीं दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक 28, 4, तिरसठ और 8 रन का चार पारी इन्होंने खेली है। एक पारी तो दोस्तों तिरसठ रन वाला बहुत ही शानदार खेली थी इसलिए। और साथ ही साथ बता दूं ये आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं तो काफी इंपॉर्टेंट बच जाते हैं। आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी इनको कर सकते हो, बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी है। नीचे दोस्तों आपको ग्रैंड लीग स्मॉल लीग किसी के लिए भी उतना खास ऑप्शन नहीं दिखेगा। और ऑलराउंडर सेक्शन में ध्यान से सुनिएगा प्लीज, अब से कमलेश आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, परम स्वामी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, एस जिगर आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जो लास्ट ऑप्शन है दोस्तों वहां पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन है। देखो के पांड्या इस टूर्नामेंट में अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं और भेगेश भी दोस्तों इस टूर्नामेंट में बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन दोस्तों आप दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हो। के पांड्या का दोस्तों बात करें तो इनका पहले मैं आपको टी टेन का स्टैटिक्स बता देता हूँ। चौदह मैच खेले हैं, three fifty seven run score किए, चालीस का एवरेज रहा है दोस्तों और आठ विकेट लिए। वहीं दोस्तों बात करें वेगेस का तो दोस्तों वेगेस ने इस टूर्नामेंट में टी टेन का इनका मेरे पास कोई स्टैटिक्स नहीं है, लेकिन दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक एक मैच में दोस्तों इन्होंने चार विकेट लिया था, दस रन स्कोर किए थे। एक मैच में दोस्तों ग्यारह रन स्कोर करके एक विकेट लिए थे और दोस्तों दो मैच इनका फ्लॉप रहा था। तो दोस्तों सिंपल सा इस चीज को ध्यान में रखते हुए मैं के पांड्या के साथ जाना चाहूंगा क्योंकि इनका बहुत ही शानदार रिकॉर्ड रहा है इस ग्राउंड पे। ऊपर दोस्तों जैसा मैंने बताया था एस जिगर का, तो दोस्तों एस जिगर का मैं आपको सबसे पहले टी टेन का स्टैटिक्स बता देता हूँ। पंद्रह मैच खेले इन्होंने, दो सौ बावन रन स्कोर किए, बाईस का एवरेज था और बारह विकेट लिए। बहुत ही शानदार ऑलराउंडर है दोस्तों, इस टूर्नामेंट में तो अलग ही फॉर्म में चल रहे हैं। जो लास्ट मैच इन्होंने खेला था उसमें बाईस रन स्कोर किए थे, एक विकेट लिए थे। उससे पहले दोस्तों सोलह रन स्कोर करके एक विकेट लिए थे। उससे पहले दोस्तों चौवन रन स्कोर करके एक विकेट लिए थे। और जो स्टार्टिंग मैच था उसमें इन्होंने कुछ खास नहीं किया था, नौ रन स्कोर किए थे और जीरो विकेट लिए थे। बट खिलाड़ी दोस्तों बहुत ही बेहतरीन है। परम स्वामी दोस्तों चौदह मैच खेले टी टेन में, दो सौ साठ रन स्कोर किए और छब्बीस का एवरेज रहा है इनका। वहीं दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक इन, इनका रिकॉर्ड का बात करें तो दो ही मैच खेले हैं। एक मैच में दोस्तों इन्होंने चार रन स्कोर करके एक विकेट लिया था और एक मैच में दोस्तों इकतीस रन स्कोर करके जीरो विकेट लिया था। मेरे लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें कर सकते हो। ऊपर दोस्तों कमलेश का बात करें तो दोस्तों इनका सबसे पहले टी टेन का स्टैटिक्स देख लो, पंद्रह मैच खेले, टू नाइनटी वन रन स्कोर किए, बाईस का एवरेज रहा है और चौदह विकेट लिए। और इस टूर्नामेंट में भी दोस्तों अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। एक जो लास्ट मैच था उसमें इन्होंने सत्तर स्कोर किया था और एक विकेट लिया था। उससे पहले दोस्तों बारह रन स्कोर करके जीरो विकेट और जो एक और मैच था चौबीस रन और जो फर्स्ट मैच था दस रन। मेरे लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। और देखो यदि आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो मैं ऐसा कहूंगा कि आप भेगेस को ट्राई करना। और मेनली यदि दोस्तों तुस्कर इलेवन फर्स्ट बॉलिंग कराती है वैसे कंडीशन में दोस्तों भेगेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि इनका मैंने एक चीज़ देखा है, ये जब भी विकेट लेते हैं ना दोस्तों तो दो तीन विकेट एक साथ ही लेते हैं। तो इस चीज़ को दोस्तों ध्यान में रख के आप वेगेस को मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। अभी दोस्तों मैं के पांडे के साथ जा रहा हूं।
बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों देखो तीन पिक आपको लेना है, लेकिन दोस्तों तीन पिक बहुत आसानी से आपको नहीं मिलने वाला है। देखो के पुरु देवी बहुत शानदार खिलाड़ी है, रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा इनका बताता है। इनका मैं रिकॉर्ड का बात करूं दोस्तों तो अभी तक जो मैच हुए उसमें इन्होंने एक मैच में एक विकेट और एक मैच में तेरह रन स्कोर करके एक विकेट। टी टेन में दोस्तों इन्होंने बारह मैच खेला और पंद्रह विकेट लिए, तो काफ़ी अच्छा शानदार रिकॉर्ड दिख रहा है इस पिच पे इनका दोस्तों। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि दोस्तों इससे बेटर खिलाड़ी भी मैं आपको बता रहा हूँ। देखो माधवन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस टूर्नामेंट में अलग ही फॉर्म में चल रहे हैं। दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, छह रन, एक विकेट, प्रत्येक मैच में आपको विकेट दे रहे हैं, तो हंड्रेड परसेंट ये टी ये प्लेयर तो आपके टीम में होने चाहिए। और इनका टी टेन का भी अच्छा रिकॉर्ड रहा है, दस मैच में दोस्तों इन्होंने सात विकेट लिया है। नीचे दोस्तों श्री सर एच आर दिख रहे हैं, इनका रिकॉर्ड का बात करें तो काफी सही है, अच्छा फॉर्म में भी चल रहे हैं। इनका दोस्तों टी टेन में सबसे पहले बता दूं तो पंद्रह मैच में छह विकेट लिए थे, उतना खास आपको नहीं दिख रहा है। लेकिन दोस्तों इस टूर्नामेंट में लास्ट मैच में दो विकेट, उससे पहले दोस्तों चार विकेट, अब सोच लो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो मेरे लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं इनको ड्रॉप नहीं कर सकता। लास्ट पिक भी दोस्तों मेरे लिए काफ़ी कंफ्यूजन रहा है। देखो मैं बद्रीनाथ को ट्राई करना चाहता हूं क्योंकि इनका रिकॉर्ड मुझे बहुत शानदार लगता है। टी टेन में दोस्तों चौदह मैच में तेरह विकेट लिए हैं और इस टूर्नामेंट में एक ही मैच खेले और एक ही मैच में दोस्तों इन्होंने एक रन स्कोर करके दो विकेट लिया है। एक्स्ट्रा ऑप्शन दोस्तों आपको नीचे दिख रहा है संतामो, इनका रिकॉर्ड का बात करें तो दोस्तों इन्होंने टी टेन में बारह मैच खेले, पंद्रह विकेट लिए हैं और इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक चार मैच खेले, एक मैच में दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट और सत्रह रन स्कोर किए हैं। तो रिकॉर्ड देखो तो दोस्तों इनका तो बहुत ही शानदार है, इसलिए दोस्तों आपको इनको भी ड्रॉप करने का मन नहीं करेगा। और दोस्तों मैं इनके साथ जा रहा हूं बता दूं। लेकिन दोस्तों और एक्स्ट्रा ऑप्शन बताऊं तो एस यादव भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं इस टूर्नामेंट में, अच्छे प्लेयर है, आप जीएल में जरूर ट्राई करना। देखो बद्रीनाथ के साथ मैं जाना चाहता हूँ मेरे को, क्योंकि ये बंदा ने टी टेन में बहुत विन करवाया है, खेलने का चांस हंड्रेड परसेंट है। तो देखो लास्ट टाइम यदि मैं चेंज करता हूँ तो दोस्तों प्लीज़ आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी के लिए। तो आशा करता हूँ आप लोगों ने अभी ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं किए दोस्तों तो कर लेना, क्योंकि जो फाइनल कॉम्बिनेशन रहेगा, जो भी पिच रिपोर्ट आएगा और साथ ही साथ दोस्तों जो भी टीम टॉस विन करेगी उसी के आधार पर जो मेरा फाइनल टीम रहेगा वही रहेगा। तो इस चीज़ को ध्यान में रख के दोस्तों आप लोग टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना। एक बार मैं फिर से बता दूं, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन का जो फर्स्ट वाला कमेंट होता है उसके नीचे भी मिल जाएगा। बात करें दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन का, तो यहाँ पे दोस्तों आपको ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं है। यदि आप दोस्तों बैट्समैन को फेवर करना चाहते हो तो आनंद के साथ जाना, लेकिन जीएल में ये चीज़ सिर्फ ट्राई करना। यदि आप बॉलर को फेवर करना चाहते हो तो दोस्तों माधवन और श्री एच आर बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक है। माधवन को दोस्तों आप मिनी जीएल में भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन श्री श्री एच आर को सिर्फ और सिर्फ आप जीएल में ट्राई करना। स्मॉल लीग में दोस्तों मेरे कैप्टन होने वाले हैं एस जिगर, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टूर्नामेंट में अलग ही फॉर्म में चल रहा है ये बंदा, वाइस कैप्टन दोस्तों आपके पास दो अच्छे ऑप्शन है, आप पम स्वामी को भी कर सकते हो, बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे, कमलेश को भी कर सकते हो, बॉलिंग बैटिंग दोनों करेंगे। मैं अभी दोस्तों कमलेश के साथ जाना चाहता हूं, लेकिन दोस्तों बता दूं पम स्वामी भी बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। यदि LIO की टीम फर्स्ट बॉलिंग कराती है तो दोस्तों आप प्लीज़ पम स्वामी के साथ ही जाना। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा आज का फाइनल टीम है, कोई भी चेंजेज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो। और दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों आप लोग कर देना यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का दोस्तों घंटी जरूर बजाना। दोस्तों आपको भी मालूम है मैं पर डे आपको 3 से 4 इंपॉर्टेंट मैच कवर करके दे रहा हूँ। और दोस्तों बता दूं आज से दोस्तों रोमन टी टेन स्टार्ट होने वाला है, और मैं बता दूं प्रत्येक मैच मैं कवर करने वाला हूँ। तो दोस्तों प्रत्येक मैच का वीडियो भी आएगा, तो दोस्तों वीडियो को मिस ना करें। तो इसके लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी दोस्तों जरूर बजाना, जिससे मैं कभी भी वीडियो अपलोड करूंगा आपको इजीली नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों, और आप इजीली मेरे वीडियो को देख सकते हो, मेरे कॉम्बिनेशन को समझ सकते हो, प्लेयर स्टैटिक समझ सकते हो, और दोस्तों आप खुद से भी टीम बना सकते हो। तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को एक लाइक भी कर देना। तो फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.